हेलो फ्रेंड्स, फिर से मैं आप सभी के साथ आमड़ा की रेसिपी लेकर आई हूँ। जैसा कि मैं पहले बताई थी, ये इसी सीज़न में मिलता है। मेरे हस्बैंड काफ़ी सारा ये लेकर आ गए हैं तो मैं सोच रही हूँ कौन कौन सी रेसिपी आप सभी के साथ इसकी शेयर करूँ। तो ये सेकंड रेसिपी है, इस गर्मी में मिलने वाली ये आमड़ा की। जैसा कि पहले इसे अच्छे से धो लेना है, फिर इसके दो भागों में काट लेना है। ये काफ़ी सॉफ्ट है तो आसानी से कट जा रहा है। इंग्लिश में इसे हॉक प्लम के नाम से जानते हैं। ये काफ़ी खट्टा होता है। ये डिश बनाने के बावजूद ये काफ़ी सारा अभी भी है मेरे पास तो मैं सोच रही हूँ थर्ड रेसिपी भी जल्दी लेकर आऊँ। पहले मैं सोची अचार बना लूँ, लेकिन यहाँ बारिश का मौसम है, बारिश हो रहा है तो मुझे लग रहा है कहीं ना वो ख़राब हो जाए। तो चलिए पहले इस रेसिपी को तैयार कर लेती हूँ। तो इसे मैं बना रही हूँ इस पॉपी सीड से। इसे पोस्तो या खसखस भी बोल सकते हैं। तो पहले इसे पीस लेना है। तो इसका बारीक पेस्ट होना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले इसे पीस लेती हूँ। तो यहाँ मैं तीन चम्मच डाली हूँ खसखस जार में। पहले इसे ना ऐसे ही बिना पानी डाले हुए इसे पीसना है ताकि इसका स्मूथ पेस्ट रेडी हो जाए। तो इसे बिना पानी डाले पहले पीस लेती हूँ, उसके बाद इसमें पानी और मसाले ऐड करूँगी। यदि खसखस की कोई रेसिपी पहले से सोच कर रखे हैं कि बनाना है तो इसे पानी में सोक करने के लिए रख दें। उसके बाद इसका बारीक पेस्ट करें, ये तुरंत से बारीक पेस्ट हो जाता है आसानी से। लेकिन यदि तुरंत मेरे जैसा तुरंत करना है तो पहले इसे बिना पानी का पीसें ताकि इसका थोड़ा पाउडर रेडी हो जाए। उसके बाद इसे पानी डालकर पीस लें। इसका बारीक पेस्ट रेडी कर लेंगे, उसके बाद इसमें मसाले ऐड करूँगी। तो आप देख सकते हैं इसका बारीक पेस्ट रेडी कर ली हूँ और इसे मैं चम्मच के द्वारा आपको सामने से दिखा रही हूँ। बिल्कुल बारीक पेस्ट हो गया है। तो बस अब इस टाइम पे ऐड कर दूँगी लहसुन। आठ से दस लहसुन की कलियाँ और हरी मिर्च का पेस्ट रेडी कर लेना है और किसी भी मसाले की ज़रूरत नहीं है तो इसे पीस कर लाती हूँ। तो लीजिए मसाला बिल्कुल तैयार है। पैन में डालना है सरसों का तेल। तो यहाँ दो चम्मच सरसों का तेल डाली हूँ। तेल को अच्छे से गर्म कर लूँगी। उसके बाद इसमें डालना है पचफोरन, यानी पाँच डिफरेंट डिफरेंट तरह की सीड्स है। इसके लाल होते ही इसमें ऐड कर देना है ये कटी हुई आमड़ा। सारा आमड़ा को इसी टाइम पे डाल देना है। गैस का फ्लेम मीडियम में रखकर इसे भूनना है। तो बीच बीच में चलाते हुए इसे गोल्डन कलर आने तक भून लूँगी। आप सभी ने अभी तक आमड़ा की कौन कौन सी रेसिपी को बना लिया है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। या फिर कोई नई रेसिपी होगी तो मेरे साथ भी ज़रूर शेयर करिएगा। इसी टाइम पे डाल दूँगी हल्दी। तो यहाँ वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर देंगे। और बस सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते हुए इसकी भुनाई करेंगे।
इसके कलर से ही लग रहा होगा इसकी भुनाई अच्छी तरह से हो चुकी है। तो अब इसे कवर करके पकाऊँगी ताकि ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। लगभग पाँच से सात मिनट के करीब हो गया था तो कवर हटा दी हूँ और इसे एक बार मिक्स कर लेती हूँ। ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया है तो देखिए मैं प्रेस करके दिखा रही हूँ। ये आसानी से दब जा रहा है, ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुका है। तो इसी टाइम पे डाल देना है खसखस, जिसे पीस कर रखी थी। ये ना एक्चुअली बंगाली डिश है तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो जार में अभी भी काफ़ी सारा खसखस था तो उसमें पानी डालकर ऐड कर दे रही हूँ, क्योंकि वेस्ट नहीं करना चाहिए मसालों को। अब इसमें किसी भी मसाले की ज़रूरत नहीं है, बस इसी सब मसाले से ये सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगेगा। तो खसखस में अच्छे से आमड़ा को मिक्स कर लेना है। मीडियम फ्लेम पे मिक्स करेंगे दो से तीन मिनट के लिए। इस सब्ज़ी को ना फ्रीज में तीन से चार दिनों के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं और थोड़ा थोड़ा करके अचार की तरह हर दिन खा सकते हैं। खसखस और लहसुन का कच्चा फ्लेवर तो निकल गया, बस ये सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है। लास्ट में डालेंगे आधा छोटा चम्मच शुगर। इससे इसका जो खट्टापन है ना वो बैलेंस होता है और टेस्ट भी काफ़ी बढ़ जाता है। चीनी को अच्छी तरह से मिक्स करते ही ये सब्ज़ी खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। मार्केट में आमड़ा को देखे तो ज़रूर इसे घर पर लाकर इसकी कोई रेसिपी बनाकर खाएँ। ये काफ़ी फ़ायदेमंद है हमारे शरीर के लिए। इसकी दो रेसिपी मैं आप सभी के साथ शेयर की हूँ, तो दोनों में से कौन सी ज़्यादा अच्छी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। पहली वाली रेसिपी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी।